Hello friends, welcome to Roshan Ki Class YouTube channel. दोस्तों, आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि गणतंत्र दिवस 2023 का जो आप भाषण देने की तैयारी कर रहे हैं वो एक अच्छे तरीके से, जोरदार, शानदार तरीके से भाषण कैसे दें। तो पूरी वीडियो देखिएगा, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा कि स्टार्टिंग कैसे करें, भाषण कैसे दें और अपने भाषण को समाप्त कैसे करें और भाषण के बीच-बीच में आपको क्या करना है, सारी चीज़ें बताऊंगा। बस आप शालीनता से 10 मिनट की जो वीडियो होगी लगभग वो देखिएगा। आप लोगों को अगर डर है भाषण देने में तो आप डर भूल जाएंगे अगर ये पूरी वीडियो देखेंगे और मेरे स्टेप्स को फॉलो करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और डेली बेसिस पे ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं अपने सभी भाषण की वीडियो में बताता हूं आप लोगों को कि भाषण की शुरुआत अगर आप करने जा रहे हैं तो मंच पे पहुंचते ही आप सबसे पहले एक, अगर डर है आपको, सभी को लगभग लगभग 90% बच्चों को डर होता है, मंच पे जाते हैं तो उनके हाथ पैर कांपने लगते हैं, कैसे बोलें ये सोचते हैं कि बोला नहीं जाएगा। तो ये सब सोचने से पहले आप शांत, शांति से अपने मन को शांत करिए। भाषण देने से पहले आराम से शालीनता के साथ आप भाषण देने के लिए मंच पे जाइए। और अगर आप नज़र मिलाने में शुरुआत में आपको डर लगता है तो नज़र मत मिलाइए स्टार्टिंग में अपने ऑडियंस से। सबसे पहले जाके आप कुछ पंक्तियाँ ऐसे बोलिए जिससे आपके सामने जो दर्शक हैं वो तालियां बजाने पे मजबूर हो जाएं। जब तालियां बजेंगी तो आपके अंदर मोटिवेशन आएगा कि मैंने कुछ बोला है और उसको वो सामने वाले को पसंद आया है। तो सभी भाषण की शुरुआत आप ज़रूर कुछ पंक्तियों से करिए। यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए एक पंक्ति यहाँ पे शायरी रखी है गणतंत्र दिवस के ऊपर। अगर आप लोगों को अच्छी लगे ये शायरी तो प्लीज़ आप अपने भाषण के शुरुआत में इसको ज़रूर बोलिएगा। इसके अलावा अगर आप लोगों को और कोई शायरी इंक्लूड करनी है यहाँ पे इसकी जगह पे तो वो भी यहाँ पे आप बोल सकते हैं, लेकिन भाषण की शुरुआत शायरी से करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे शायरी लेके आया हूँ और शायरी को शायरी की तरह बोलिए जिससे लोगों को सुनने में अच्छा लगे। आओ गणतंत्र दिवस पर सलामी देते हैं उन्हें, आओ गणतंत्र दिवस पर सलामी देते उन्हें जो इसके असली हकदार हैं, मिट्टी का हर एक कतरा उन्हीं की कर्जदार है। अगर इसको आप और जोशीले तरीके से बोल सकते हैं, जैसे देखिए यहाँ पे, आओ गणतंत्र दिवस की सलामी देते उन्हें जो इसके असली हकदार हैं, आओ गणतंत्र दिवस की सलामी देते उन्हें जो इसके असली हकदार हैं, मिट्टी का हर एक कतरा उन्हीं की कर्जदार है। तो ये जब बोलेंगे तो ज़रूर तालियां बजेंगी आपके सामने। अगर इसके अलावा भी आप अगर जैसे मैंने स्टार्टिंग बोला कोई अलग शायरी भी बोलना चाहते हैं गणतंत्र दिवस के ऊपर तो वो भी यहाँ पे आप इंक्लूड कर सकते हैं। अब जब दो पंक्तियाँ बोलेंगे तो ताली बजेगी तो आपके अंदर मोटिवेशन आएगा। अब आप अपना संबोधन जो स्टार्टिंग होता है जिसको संबोधन कहते हैं वो शुरू कर सकते हैं। सभी का अभिवादन करिए।
अब यहाँ पे एक लाइन, पहली लाइन जो है वो काफ़ी लोग नहीं बताते हैं, वो ज़रूर बोलिए। वो बोलेंगे तो आपको जो सामने वाला श्रोता है या फिर आपके जो यहाँ पे अतिथि महोदय लोग हैं वो सोचें, समझने के लिए मजबूर हो जाएंगे कि आपके अंदर नॉलेज ज़रूर है। तो यहाँ पे देखिए ये जो लाइन है, ये वाली लाइन, ये ज़रूर बोलिएगा, अच्छी लाइन है इसलिए मैं यहाँ पे इंक्लूड कर रहा हूँ। सबसे पहले जब अपनी लाइन में बोल दीजिएगा शुरुआत की जो शायरी की है, उसके बाद बोलिएगा सर्वप्रथम, बहुत आराम से, डरिएगा मत, सर्वप्रथम मैं इस सम्माननीय मंच को नमन करता हूँ और मंच पर विराजित आज के मुख्य अतिथि महोदय, कार्यक्रम के अध्यक्ष महोदय जी, विशिष्ट अतिथि महोदय जी, हमारे सम्माननीय प्रधानाध्यापक जी, सभी सम्माननीय शिक्षकगण और सभा में उपस्थित सभी प्यारे भाइयों और बहनों को मेरा नमन। इस तरीके से बोलेंगे। यहाँ पे आप ज़रूरी नहीं कि सभी चीज़ें बोलिए, अगर मुख्य अतिथि आए हुए हैं तो बोलिए, अध्यक्ष हैं आपके कार्यक्रम के तो बोलिए, विशिष्ट अतिथि हैं तो बोलिए। यहाँ से प्रधानाध्यापक और सम्मानित शिक्षकगण तो आप सभी के कॉलेज में होंगे, लेकिन इसमें से जो यहाँ पे मुख्य अतिथि हैं या फिर कार्यक्रम के अध्यक्ष हैं या फिर मुख्य यहाँ पे अतिथि महोदय हैं, विशिष्ट अतिथि महोदय, ये अगर आपके कॉलेज में आए हैं तभी बोलिएगा। ऐसा नहीं कि नहीं है आपके कॉलेज में विशिष्ट अतिथि तब पर भी आप बोले जा रहे हैं, तो अपने दिमाग को चलाइएगा, ये सारी चीज़ें बोलिएगा। यहाँ पे मैं डिटेल में बता रहा हूँ जिससे आप लोगों का कोई कुछ भी छूटे ना। अब भाषण कैसे शुरू करना है, यहाँ पे नमन कर लिया, सभी का अभिवादन कर लिया जो भी स्टेज पे हैं या फिर अपने दोस्त यार जो आपके क्लास में हैं, सभी का अभिवादन कर लिया। उसके बाद अपना भाषण शुरू कर सकते हैं। आज है प-, 26 जनवरी, तो 26 जनवरी का यहाँ पे सबसे पहले सबको बधाई दीजिए। गणतंत्र भारत की लोकतंत्र समूह को मेरी ओर से 74वें गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाई। सभी को बधाई दे दिया, नमन कर लिया। अब शुरू करिए भाषण अपना। 26 जनवरी हर वर्ष हमारे देश में गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। 26 जनवरी 1950 के दिन पहली बार हमारे देश का संविधान लागू किया गया था। इस दिन को पूरे भारतवर्ष में खुशी और उल्लास के साथ मनाया जाता है और देश पर मर मिटने वाले सभी स्वतंत्रता सेनानियों को याद कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। तो ये सारी चीज़ें बोलेंगे। आप जानते हैं कि जो भाषण होता है वो काफ़ी लोग एक दिन ही, 26 जनवरी हो, 15 अगस्त हो, 2 अक्टूबर हो, ये सब जो चीज़ें होती हैं तो काफ़ी लोग एक ही भाषण बोलते हैं, मतलब मिलता जुलता। तो भाषण कोई सुनता नहीं है ध्यान से, सब बोर होते हैं। तो बोर ना हो इसलिए बीच बीच में आप कुछ पंक्तियाँ इंक्लूड करते जाइएगा। अगर आप अपने अनुसार जैसे 2 मिनट बोल लिए तो एक शायरी बोल दीजिए, एक अलग से शायरी की वीडियो में ले, ले आऊँगा, शायरी उस वहाँ से भी आप ले सकते हैं। उसके बाद शायरी बोलने के बाद फिर यहाँ पे शुरू करिए। आज हम ब-, बात कर रहे हैं यशस्वी भारत के उस गौरवशाली संविधान की जिसकी नींव डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी द्वारा रखी गई थी।
आज यही संविधान भारत की आत्मा है, या यूँ कहें कि भारतीयों के लिए 1950 में तैयार किए गए नियमों, कर्तव्यों और अधिकारों की व्याख्या है। इसका पालन देश के प्रथम व्यक्ति अर्थात राष्ट्रपति द्वारा भी किया जाता है। इस संविधान का सम्मान करना और इसे सर्वोपरि रखना हम सभी को, हम सभी देशवासियों का मौलिक कर्तव्य है। और ये जो भाषण है इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। इसका प्रिंट आउट निकाल के आप ले जाइए, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको नोट कर लीजिए। वहाँ पे आप थोड़ा सा अपने जो पोडियम होगा उस पर रख के आप बीच बीच में अगर कुछ चीज़ें भूल रहे हैं तो वहाँ पे आप बोल देख के बोल सकते हैं। और भाषण थोड़ा सा लंबा बना के ले जाइए, जिससे कुछ चीज़ें छूटे भी तो आपका भाषण कम से कम सात आठ मिनट का हो जाए, ठीक है। फिर शायरी आप बोल सकते हैं। उसके बाद, यूँ तो हमारा देश विविधताओं का देश है, अनेकों धर्म, जाति, संप्रदायों, जनजातियों से मिलकर और एकता के सूत्र में बंधकर 26 जनवरी को हम भारतीय राष्ट्र, राष्ट्रीय पर्व के रूप में हर वर्ष मनाते हैं। गर्व महसूस होता है जब हम कहते हैं कि हमारा संविधान विश्व का सबसे लंबा और लिखित संविधान है, जिसका निर्माण बाबा साहेब द्वारा दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन में पूर्ण किया गया। गर्व होता है हमें जब अनेकता में एकता के राष्ट्रीय गान का स्वर हमारे कानों में गुंजन करता है और गौरवान्वित करता है। हमारा वह तिरंगा जो हमें सदैव भारतीय होने की अनुभूति कराता है। दोस्तों, 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में हर वर्ष इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन भारत सरकार अधिनियम एक्ट 1935 को हमारे देश से हटाकर 26 जनवरी 1950 को देश का संविधान लागू की कर दिया, लागू करने का दिन चुना गया था। यहाँ पे आप बता सकते हैं कि भारत आज़ाद तो हो गया था, लेकिन वो चल रहा था विदेशी कानून जिसका नाम था भारत सरकार अधिनियम एक्ट 1935 के तहत। सारे नियम कानून अंग्रेज़ों के थे, बस नाम मात्र की आज़ादी मिली थी। इसलिए 26 जनवरी 1950 को जो हमारा संविधान लागू करने का दिन चुना गया, उसको हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। हमें गर्व है कि हम सभी इस गणतांत्रिक देश के निवासी हैं, जिसे सरल शब्दों में प्रजातंत्र, लोकतंत्र या जनतंत्र भी कहा जाता है। यानी भारत देश में हुकूमत की बागडोर केवल उसी के हाथ में सौंपी जाती है जिसे चुनने का पूर्णतः हक केवल प्रजा के पास होता है। प्रजा का कर्तव्य है कि संविधान में दिए कर्तव्यों का पालन करते हुए और अपने अधिकारों की रक्षा करते हुए एक ऐसे प्रतिनिधि का चुनाव करें जो प्रजा हित में निर्णय ले और संविधान में जरूरी संशोधन कर उसे वर्तमान समय के अनुरूप बनाए और सदैव ही देश की सेवा को अपनी प्राथमिकता दे।
ये सारी चीज़ें बोलते रहिए। थोड़ा सा डिटेल में मैं बता रहा हूँ इसको, आप ये मत समझिएगा बहुत बड़ा भाषण है, ज़रूरी नहीं कि इतना बोलिए। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप डिटेल में अगर बनाना चाहें तो भी बना सकते हैं, और जाहिर सी बात है कि आप जब इतना लिख के ले जाएंगे तो कुछ ना कुछ चीज़ें छूट जाती हैं, तो छूटे फिर भी आप अच्छे तरीके से भाषण दे लीजिए, इसलिए इतना मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। लास्ट स्लाइड है, इसको ध्यान से देखिएगा। प्यारे दोस्तों, आज यदि हम गर्व से अपने देश को पूरी तरह आज़ाद कह सकते हैं और देश में खुशी और उल्लास से गणतंत्र दिवस मना रहे हैं, तो इसके पीछे देश को पूर्ण स्वराज दिलाने वाले महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, लाला लाजपत राय जैसे अनेक स्वतंत्रता सेनानियों को और हमारे देश के वीर जवानों को हमें सदैव याद रखना चाहिए, क्योंकि आज उन्हीं के ही संघर्ष और परिश्रम से हम आज़ादी की ज़िंदगी जी पा रहे हैं। यदि हम यदि हम भी अपने वीर सेनानियों की तरह ही देश के प्रति समर्पित होकर देश में एकता बनाए रखें और उनकी वीर गाथा से प्रेरित होकर देश के प्रति अपने कर्तव्यों को समझेंगे, तभी हर वर्ष गणतंत्र दिवस मनाना हमें उमंग, जोश और नवीनता का अनुभव करा दे सकेगा। अंत में मैं आप सभी लोगों का इस भाषण को सुनने के लिए धन्यवाद करना चाहूँगा और अपने वाणी को विराम देते हुए यह कहना चाहूँगा कि अब लास्ट में ज़रूर शायरी बोलिए, बीच में आप बोल सकते हैं एक दो शायरी जिससे आप जोश बना रहे भाषण में, ज़रूर इंक्लूड करिएगा शायरी बीच में, और लास्ट में ज़रूर अपने भाषण को एंड करते समय शायरी ज़रूर बोलिएगा, जिससे एंड में आपको जब भाषण आप एंड करें, चाहे भाषण जैसा भी आपने बोला है, जोश वैसे एक दो बार लिख लेंगे आप और भाषण देने से पहले एक दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे बोल के अकेले में, तो ज़रूर अच्छे तरीके से बोल पाएंगे। लेकिन फिर भी अगर कुछ कमी रहती है, लास्ट में शायरी की पंक्तियाँ ज़रूर इंक्लूड करिए, जोशीली शायरी की पंक्तियाँ, जिससे क्या होगा कि भाषण के जो आपके भाषण में कुछ गलतियाँ होंगी वो लास्ट में छुप जाएंगी और आपके श्रोतागण ताली ज़रूर बजाएंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से बोलिए कि मैं अपने भाषण को विराम यहाँ पे देना चाहूँगा उसी के साथ, इन पंक्तियों के साथ। तो यहाँ पे देखिए पंक्तियाँ हैं, तिरंगा लहराएंगे देशभक्ति गीत गुनगुनाएंगे, तिरंगा लहराएंगे देशभक्ति गीत गुनगुनाएंगे, वादा करो इस देश को दुनिया का सबसे प्यारा देश बनाएंगे। तो ये था दोस्तों आज का यहाँ पे भाषण। यहाँ पे आश-, आशा करता हूँ आप लोगों को भाषण ज़रूर अच्छी लग-, लगी होगी आज की। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसे ही भाषण की वीडियोस देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए। और इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए अगर आप लोग प्रिंट आउट निकाल के ले जाना चाहते हैं भाषण के टाइम पे, तो Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे मैं अपलोड कर दूंगा, आप लोग जाके आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।